हेलो एवरीवन, मैं Deeksha, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल में। यूपीएससी प्रारंभिक परीक्षा को ध्यान में रखते हुए यह सीरीज चलाई गई थी, जिसके अंतर्गत अभी इसके आर्टिकल एक से आपके आर्टिकल 238 तक सभी आर्टिकल ऑलरेडी कवर हो गए हैं। यानी कि polity के जितने भी मेजर सेक्शन थे वो आपके भाग एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः जितने भी मेजर पार्ट थे उन सभी को भाग को कवर कर दिया गया है। और आपकी स्टार्टिंग की जितने भी रूपरेखा रही, ऐतिहासिक पृष्ठभूमि रही, संविधान की विशेषताएं, निर्माण, प्रस्तावना, सभी को अलग अलग करके एक सेक्शन वाइज इसको कवर किया गया। आज जो हमारा टॉपिक है वह भाग आठ के अंतर्गत है कि भाग आठ के अंतर्गत आते हैं आपके संघ राज्य क्षेत्र यानी कि केंद्र शासित प्रदेशों के बारे में कि इनके संदर्भ में कौन कौन से प्रावधान है, जो कि आपके एक तरीके से देखा जाए तो इसे भारतीय संविधान के अनुच्छेद दो सौ उनतालीस से दो सौ बयालीस तक दिया गया है। लेकिन जो आपका दो सौ बयालीसवां अनुच्छेद है उसको निरसित कर दिया गया है। तो अभी प्रेजेंट में जिन अनुच्छेदों को पढ़ते हैं वह आपके दो सौ आपके उनतालीस से दो सौ बयालीस तक के जितने भी अनुच्छेद हैं इनको इसके अंतर्गत कवर किया जाएगा। एक इकतालीस तक के जो अनुच्छेद हैं उनको कवर किया जाएगा। चलिए तो सबसे पहले तो ये जान लेते हैं कि आखिर संघ राज्य क्षेत्र होते क्या हैं, संघ राज्य क्षेत्र के संदर्भ में क्या प्रक्रिया दी गई है और कहाँ से संघ राज्य क्षेत्रों का आखिर निर्माण होता है और संविधान में कहाँ पर इनका प्रावधान दिया गया है जिसमें ये प्रक्रिया देखने को मिलती है। तो सबसे पहले तो आता है कि संघ राज्य क्षेत्र में बात करें कि संविधान के अनुच्छेद एक में भारत के राज्य क्षेत्र की तीन श्रेणियां बताई गई हैं। आपने जब आर्टिकल पहला पढ़ा हुआ है तब आपने पढ़ा होगा कि उसमें किस तरीके की श्रेणियां हों, उनको मैंने अभी आपको विस्तृत रूप में पढ़ाया हुआ है। अभी संक्षिप्त तौर पर देख लेते हैं कि आखिर जब संघ राज्य क्षेत्र का नाम आया है तो उसके संदर्भ में समझ लेते हैं कि ये आखिर आए कहाँ से हैं। तो ये राज्य क्षेत्र के बारे में जो भारत के संविधान में इसमें तीन श्रेणियां विभाजित की गई हैं। पहली श्रेणी तो आती है इसके अंतर्गत जैसे कि राज्य क्षेत्र होना, दूसरी आती है केंद्र शासित प्रदेश होना, तीसरी आती है अन्य ऐसे अन्य क्षेत्र जो कि भारत सरकार द्वारा किसी भी समय अर्जित किए जाएं। तो इस तरीके के ये तीन क्षेत्र आते हैं जो कि आपके राज्य क्षेत्र, केंद्र शासित प्रदेश और ऐसे क्षेत्र जो कि भारत सरकार द्वारा किसी भी समय अर्जित किए जाएं, ऐसे क्षेत्र इसके अंतर्गत आते हैं। तो ये तीन तरीके के क्षेत्र भारत की तीन श्रेणियों में विभाजित होते हैं। अब आता है कि इसके अंतर्गत अभी ये देखा जाए तो वर्तमान में कितने राज्य और केंद्र शासित प्रदेश हैं, तो एक तरीके से देखा जाए तो वर्तमान में भारत में अट्ठाईस राज्य और आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं। इनके संदर्भ में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं कि संघ राज्य क्षेत्रों के संदर्भ में कि आखिर इनको संघ क्यों कहा जाता है, राज्य क्यों कहा जाता है, क्योंकि किसी भी टॉपिक को पढ़ने के पहले उसकी एक विस्तृत में उसका एक संदर्भ पता होना चाहिए। जब आप उसका संदर्भ जानते हो तो आपको जो भी आगे के जो प्रोसेसिंग होती है वो बहुत जल्दी समझ में आ जाती है। जैसे कि सभी राज्य भारत के संघीय व्यवस्था के सदस्य हैं और वह केंद्र के साथ शक्ति के लिए विभाजन के लिए सहभागी होते हैं। दूसरी ओर देखा जाए तो केंद्र शासित प्रदेश वह क्षेत्र होते हैं जो कि केंद्र सरकार के सीधे नियंत्रण में होते हैं, इसलिए ऐसे प्रदेशों को केंद्र शासित क्षेत्र भी कहते हैं। और इस प्रकार के क्षेत्र में संघीय प्रणाली से भी ये भिन्न होते हैं। संघ राज्य क्षेत्र और केंद्र शासित प्रदेशों में एक डिफरेंसेस यानी कि एक अंतर को देखा जाए तो प्रत्येक केंद्र शासित प्रदेश तो संघ राज्य क्षेत्र होता ही है, मतलब कि जो भी केंद्र शासित प्रदेश है वो संघ राज्य क्षेत्र तो होगा ही, लेकिन जरूरी नहीं होता है कि जो संघ राज्य क्षेत्र है वह केंद्र शासित प्रदेश होगा। तो इसके संदर्भ में ये आपको ये बात आपको ध्यान रखनी है। अब आता है कि केंद्र शासित प्रदेशों के गठन आखिर जो होते हैं, जैसे कि आपके राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों अलग अलग तरीके से डिवाइड किया गया है। तो जैसे कि अभी प्रेजेंट में तो आपका दादरा और नागर हवेली अलग अलग था, फिर उनको मर्ज कर दिया गया, तो ये तो केंद्र शासित ही प्रदेश थे। लेकिन जम्मू कश्मीर को एक अलग राज्य का दर्जा दिया गया था, लेकिन उनको केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया है, दो लद्दाख और जम्मू कश्मीर। तो आखिर क्या वजह होती है कि इन सभी को एक मतलब एक रीजन होगा ना, हर किसी किसी भी चीज़ के पीछे एक कारण होता है। तो कारण इनके केंद्र शासित प्रदेशों को गठित करने के क्या क्या कारण होते हैं, उन कारणों को जानते हैं और उनके साथ ये भी जानते हैं कि किन केंद्र शासित प्रदेशों का गठन किस कारण से हुआ। जैसे कि सबसे पहले तो आता है आपका कारण राजनीतिक और प्रशासनिक सोच, जो कि दिल्ली और चंडीगढ़ में है कि इस सोच के अंतर्गत दिल्ली और चंडीगढ़ का गठन किया गया। सांस्कृतिक भिन्नताओं के आधार पर पुदुचेरी, दादर एवं नागर हवेली और दमन और दीव का हुआ। सामरिक महत्व के अंतर्गत आपकी अंडमान निकोबार द्वीप समूह तथा लक्षद्वीप का एक तरीके से इसमें इसका गठन किया गया। और फिर पिछड़े एवं अनुसूचित लोगों के लिए विशेष बर्ताव देखभाल जैसे मिजोरम, मणिपुर, त्रिपुरा, अरुणाचल प्रदेश का अलग पहले गठन किया गया था। जब आपका स्टार्टिंग में यूनियन टेरिटरी जब चौदह राज्य और छः केंद्र शासित प्रदेश उन्नीस सौ छप्पन में रहते थे तो उस टाइम पे ऐसी व्यवस्था थी, लेकिन बाद में इन्हें पूर्ण राज्य बना दिया गया था। तो ये गठन के पीछे के प्रमुख कारण होते हैं। चलिए तो आप जानते हैं इनके संदर्भ में कि वर्तमान में आठ केंद्र शासित प्रदेश कौन कौन से हो और इनके अंतर्गत इन्हें कब इन्हें शामिल किया गया। तो सबसे पहले तो आपकी उन्नीस सौ छप्पन में अंडमान निकोबार द्वीप समूह को बनाया गया, दिल्ली को उन्नीस सौ छप्पन में, लक्षद्वीप को उन्नीस सौ छप्पन में इनको आपका केंद्र शासित प्रदेश का बनाया गया। दादरा एवं नागर हवेली को उन्नीस सौ इकसठ में बनाया गया था और दमन और दीव को पहले उन्नीस सौ बासठ में, लेकिन प्रेजेंट में दो हज़ार उन्नीस में इन दोनों को मर्ज कर दिया गया है। दादरा और नागर हवेली एवं दमन एवं दीव को मर्ज करके इसे दो हज़ार उन्नीस में इन्हें ऐड कर दिया गया है। तो ये पहले एक तरीके से एक माइंड के में रखें तो ये उन्नीस सौ इकसठ में था और उन्नीस सौ बासठ में। पुदुचेरी और चंडीगढ़ को आपका उन्नीस सौ छियासठ में बनाया गया और आपका जम्मू कश्मीर और लद्दाख को दो हज़ार उन्नीस में बनाया गया। तो इस तरीके से आपके मिला के टोटल मिला के आठ केंद्र शासित प्रदेश होते हैं। अब आता है कि केंद्र शासित प्रदेशों के संदर्भ में आपके भारतीय संविधान के भाग जो आपका भाग आठ आता है उसमें आपके अनुच्छेद दो सौ उनतालीस से दो सौ इकतालीस तक में, मतलब कि 242 वाला तो है लेकिन वो निरसित है, लेकिन 241 तक में कुछ प्रावधान दिए गए हैं जिसके अंतर्गत संघ राज्य क्षेत्रों के प्रशासन चलाया जाता है। अब आता है कि संघ राज्य क्षेत्रों में सबसे पहले तो आता है अनुच्छेद दो सौ उनतालीस। अनुच्छेद दो सौ उनतालीस कहता है कि संघ राज्य क्षेत्रों के प्रशासन के बारे में बात करता है। दो सौ उनतालीस ए के अंतर्गत कहा गया है कि जब तक संसद इस संबंध में कोई विधि न बनाए तब तक राष्ट्रपति ही प्रत्येक संघ राज्य क्षेत्र का प्रशासन चलाएगा। यानी कि जो भी संघ राज्य क्षेत्र हैं उनके संदर्भ में संसद को ये अधिकार होता है कि वह वहाँ की प्रशासनिक व्यवस्था की देखरेख के लिए कानून बनाए। लेकिन अगर संसद वहाँ की प्रशासनिक व्यवस्था के लिए कोई कानून नहीं बनाती है, जैसे कि ये आपके आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं, तो वहाँ का जो प्रशासन है वह राज्यपाल राष्ट्रपति के द्वारा चलाया जाएगा। तो ये इसका गवर्न जो करेगा वो राष्ट्रपति करेगा। और राष्ट्रपति को यह भी शक्ति दी गई है कि वह संघ राज्य क्षेत्रों के लिए प्रशासक नियुक्त कर सके तथा जितनी मात्रा में वह ठीक समझे उस माध्यम से उस क्षेत्र का प्रशासन करे। मतलब कि जरूरी नहीं है कि अगर किसी संघ राज्य क्षेत्र यानी कि दादरा एवं नागर हवेली एवं दमन एवं दीव का किसी को प्रशासन नियुक्त कर दिया है, यानी किसी राज्य के राज्यपाल को नियुक्त कर दिया या फिर कोई अन्य अधिकारी को वहाँ का प्रशासक नियुक्त, ज़्यादातर स्थिति में राज्यपाल को ही नियुक्त किया जाता है। तो वहाँ पर अगर वहाँ का वो नियुक्त कर दिया है, प्रशासक नियुक्त कर दिया है, तो ज़रूरी नहीं है कि वो पूरे क्षेत्र को ही दे दे। जैसे पूरा क्षेत्र है तो पूरा क्षेत्र नहीं है, जितना राष्ट्रपति उचित समझे उतना ही उस क्षेत्र का प्रशासन वह प्रशासक कर सकता है। तो ये सिचुएशन आपके आर्टिकल दो सौ उनतालीस के एक में कही गई है। अब दो सौ उनतालीस का ये दूसरा क्या कहता है कि जिसमें राष्ट्रपति को शक्ति दी गई है कि वह किसी राज्य के राज्यपाल को निकटवर्ती संघ राज्य क्षेत्र का प्रशासक नियुक्त कर सकता है। तो ये आपका जैसे आपका यहाँ जैसे दिल्ली है, दिल्ली के पास पास जो भी क्षेत्र रहेंगे तो वहाँ के प्रशासक को वहाँ का दर्जा दे दिया जाएगा कि आप यहाँ पर प्रशासन चलाइए, मतलब कि यहाँ की शासन व्यवस्था को देखिए, जो उसके निकटवर्ती संघ राज्य क्षेत्र होंगे उन्हीं के संदर्भ में राज्यपाल को कह दिया जाता है। तो इस तरीके की स्थिति आपके अनुच्छेद दो सौ उनतालीस के पहले और दूसरे में कही गई है। अब आता है अनुच्छेद दो सौ उनतालीस का के बारे में। अनुच्छेद दो सौ उनतालीस का के संदर्भ में देखा जाए तो यह जो होता है वह कुछ संघ राज्य क्षेत्रों के लिए स्थानीय विधानमंडलों या मंत्रिपरिषदों का या दोनों का सृजन करता है। तो ये किसके संदर्भ में है कि आपके स्थानीय विधानमंडल हो गए और मंत्रिपरिषद दोनों के सृजन के संदर्भ में होता है, जिसमें चौदहवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बासठ का हुआ था, जिसमें अनुच्छेद दो सौ उनतालीस का को शामिल किया गया था। तो इसे कब शामिल किया गया, ये भी प्रावधान पूछता है कि इसे किस संविधान संशोधन के अंतर्गत शामिल किया गया। तो इसे दो सौ उनतालीस के का के अंतर्गत इसे शामिल किया गया, जिसमें अनुच्छेद के अनुसार संसद को कुछ कुछ संघ राज्य क्षेत्रों के संबंध में अधिकार दिया गया था कि वह विधि द्वारा उस राज्य क्षेत्र के विधानमंडल के रूप में कार्य करने के लिए पूर्णतः निर्वाचित अथवा अंशतः निर्वाचित अंशतः मनोनीत निकाय का सृजन कर सकेगी। तो ये विभिन्न सिचुएशन है कि इसके अंतर्गत कर सकेगी। और दूसरी सिचुएशन ये, जैसे पहली सिचुएशन ये आती है, दूसरी आती है कि उस राज्य क्षेत्र की मंत्रिपरिषद का सृजन कर सकेगी और तीसरी आती है कि विधानमंडल या मंत्रिपरिषद दोनों का सृजन कर सकेगी। तो इसके अंतर्गत ये अलग अलग सिचुएशन दी गई है कि इस टाइम पर दो सौ उनतालीस का के अंतर्गत संसद को कुछ संघ राज्य क्षेत्रों के संदर्भ में ये अधिकार दिए गए हैं। अब आता है इसके अंतर्गत आपका नेक्स्ट आर्टिकल जो दो सौ उनतालीस का का के अंतर्गत है, जो कि दिल्ली के लिए एक विशेष उपबंध देता है। दिल्ली के एक विशेष उपबंध के संदर्भ में देखा जाए तो आपका उन्नीस सौ बावन में पहली बार दिल्ली की विधानसभा स्थापित की गई थी। दिल्ली में विधानसभा कब स्थापित की गई? उन्नीस सौ बावन में, जो कि भारतीय संविधान की भाग गा पहले जब मतलब कि संविधान जब निर्माण हुआ था तब उस टाइम पे भाग का खा गा के अंतर्गत ये अलग अलग तरीके से इनको डिवाइड किया गया था। जब उस टाइम पे डिवाइड किया गया था तो कुछ जो क्षेत्र थे उस भाग का के अंतर्गत थे, कुछ भाग खा के अंतर्गत, कुछ भाग गा के और कुछ भाग घा के। तो इस तरीके से अलग अलग क्षेत्रों के अंतर्गत इनके क्षेत्र थे, उसी तरीके से इनका विभाजन था। लेकिन अब जो दिल्ली जो था वो दिल्ली एक तरीके से भाग गा के अंतर्गत आता था और यह राज्यों के शासन अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन का था और चार वर्ष बाद उन्नीस सौ छप्पन में राज्य के पुनर्गठन के साथ ही दिल्ली की विधानसभा का उन्मूलन कर लिया गया और उन्नीस सौ तिरसठ का जो अधिनियम है प्रायः संघीय राज्य क्षेत्रों के विधानसभा के प्रावधान करता था, किंतु दिल्ली के लिए यह प्रावधान नहीं करता था। अब आता है कि दिल्ली के प्रशासनिक ढांचे के पुनर्गठन से जुड़े मुद्दों पर विचार करने के लिए सरकारिया समिति का गठन किया गया, जो आगे चलकर एक बालकृष्णन समिति कहलाने लगी। तो इन समिति की सिफारिशों के आधार पर संसद ने उनसत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ इक्यानवे के माध्यम से संविधान में अनुच्छेद दो सौ उनतालीस का का और दो सौ उनतालीस का खा को शामिल करके दिल्ली से संबंधित नए प्रावधान किए हुए थे। तो ये कौन सी समिति थी? पहले सरकारी आयोग मतलब सरकारिया समिति थी, लेकिन ये धीरे बाद में बदलकर बालकृष्णन समिति हो गई और जिसमें प्रावधान किया गया कि उनसठवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ इक्यानवे के अंतर्गत अनुच्छेद दो सौ उनतालीस का का और दो सौ उनतालीस का खा को इसके अंतर्गत दिल्ली से संबंधित नए प्रावधान इसमें शामिल किए गए और एक फरवरी उन्नीस सौ बानवे में यह लागू किए गए। इसके साथ ही संसद ने अनुच्छेद दो सौ उनतालीस का का के प्रावधानों के अनुसरण करते हुए दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र अधिनियम उन्नीस सौ इक्यानवे में पारित किया और वर्तमान में दिल्ली का प्रशासन इसी अधिनियम यानी कि एक तरीके से देखा जाए तो अनुच्छेद दो सौ उनतालीस का का और दो सौ उनतालीस का खा और दो सौ उनतालीस खा के निर्दिष्ट प्रावधानों के अनुसार चलाया जाता है। तो ये दो सौ उनतालीस के अंतर्गत जो भी आपके आर्टिकल हैं जो अभी आपके जोड़े गए हैं विभिन्न प्रावधान संविधान संशोधन के तहत, जिसमें दो सौ उनतालीस का का, दो सौ उनतालीस का खा और दो सौ उनतालीस खा इसके निर्दिष्ट प्रावधानों के अनुसार चलाया जाता है।
अब एक तरीके से वर्तमान में दिल्ली की स्थिति को देखा जाए, जो उसका प्रशासनिक ढांचा है उसके बारे में बात की जाए तो दिल्ली संघ राज्य क्षेत्रों को दिल्ली राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र कहा जाता है। मतलब कि दिल्ली संघ राज्य क्षेत्र जो है उसे राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र कहा जाता है, जैसा कि है ही। और दिल्ली के लिए राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्त प्रशासक को उपराज्यपाल कहा जाता है। तो जो राष्ट्रपति द्वारा, जो दिल्ली में राष्ट्रपति द्वारा जो प्रशासक नियुक्त किए जाते हैं उनको उपराज्यपाल कहा जाता है। और विधानसभा में स्थानों की कुल संख्या तथा निर्वाचन क्षेत्र का विभाजन संसद द्वारा निर्मित विधि के अनुसार किया जाता है और संसद ने अभी तक यह संख्या सत्तर निर्धारित की हुई है। तो ये एक अभी जो संख्या है वह सत्तर निर्धारित कर दी गई है। दिल्ली में अनुसूचित जनजातियों के लिए आरक्षण नहीं है क्योंकि दिल्ली की जनसंख्या में अनुसूचित जनजातियों की उपस्थिति ही नहीं है। जब वहाँ पर अनुसूचित जनजातियाँ ही नहीं होंगी तो उनमें आरक्षण का कोई प्रावधान बनता ही नहीं है। शेष राज्यों या केंद्र शासित प्रदेशों के लिए इक्यानवें संविधान संशोधन अधिनियम के तहत मंत्रिपरिषद के सदस्यों की अधिकतम संख्या पंद्रह परसेंट यानी कि निम्न सदन की कुल सदस्य संख्या की हो सकती है, परंतु दिल्ली सरकार के मामलों में ये सीमा दस परसेंट है। मतलब कि जो आपका इक्यानवेवा संविधान संशोधन हुआ था उसमें मंत्रिपरिषद के सदस्यों की संख्या के लिए पंद्रह परसेंट इसमें निर्धारित किया गया था, जिसमें लोकसभा और आपकी राज्यसभा के संदर्भ में, जिसमें लोकसभा के संदर्भ में ये सदस्य संख्या निर्धारित की गई थी। तो इसमें जो एक तरीके से तो दिल्ली में देखा जाए तो ये अपवाद स्वरूप कहलाएगा कि इसमें दस परसेंट ही यहाँ पर इसकी संख्या है। फिर आता है कि मुख्यमंत्री की नियुक्ति जो है वह राष्ट्रपति करेंगे और अन्य मंत्रियों की नियुक्ति भी राष्ट्रपति ही करेगा केवल मुख्यमंत्री की सलाह से। तो दिल्ली जो राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र है वहाँ पर जो मुख्यमंत्री की नियुक्ति करेंगे वह राष्ट्रपति करेंगे और जो राष्ट्रपति के मंत्रियों की नियुक्ति भी राष्ट्रपति ही करेंगे लेकिन मुख्यमंत्री की सलाह से। तो ये यहाँ पर एक मेजर रीजन है। फिर आता है कि सभी मंत्री जो हैं वह राष्ट्रपति यानी कि उपराज्यपाल नहीं के प्रसाद पर्यंत पद धारण करेंगे, यानी कि उपराज्यपाल नहीं लेकिन और जितने भी मंत्री होंगे वह राष्ट्रपति के पद प्रसाद पर्यंत पद धारण करेंगे। तो यह दिल्ली के संदर्भ में विशेष प्रावधान आते हैं। अब आता है अनुच्छेद दो सौ उनतालीस का का खा एक तरीके से क्या प्रावधान देता है कि संवैधानिक तंत्र के विफल हो जाने की दशा में विशेष उपबंध जारी करता है। तो इसके संदर्भ में बात की जाए तो एक तरीके से आता है कि यदि राष्ट्रपति उपराज्यपाल से प्रतिवेदन मिलने या यह समाधान हो जाता है, कौन कौन सा समाधान हो जाए, मतलब कि एक इसके द्वारा प्रतिवेदन मिल जाए या फिर एक कुछ कुछ स्थितियाँ हैं, जैसे ये दो सिचुएशन है उनमें ये राष्ट्रपति को समाधान हो जाता है कि ऐसी स्थिति उत्पन्न हो गई कि उसमें राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र का प्रशासन अनुच्छेद दो सौ उनतालीस का का की या उस अनुच्छेद के अनुसरण में बनाई गई किसी विधि के उपबंधों के अनुसार नहीं चलाया जा रहा है। मतलब कि जो संसद में जो विधि बनाई गई है, जो भी वहाँ पर जो विधि व्यवस्था की गई है, अगर उसके अनुसार शासन नहीं चल रहा है राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में तो उस सिचुएशन में, और दूसरी सिचुएशन आती है तब जब राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र राज्य क्षेत्र में उचित प्रशासन के लिए ऐसा करने के लिए समीचीन हो, मतलब कि ऐसा कोई उचित प्रशासन जो निश्चित किया गया है वो उस तरीके से चल रहा है, तो उनके संदर्भ में राष्ट्रपति आदेश द्वारा अनुच्छेद दो सौ उनतालीस का का के किसी उपबंध में उस अनुच्छेद के अनुसरण बनाई गई किसी विधि के सभी या किन्हीं उपबंधों के प्रवर्तन को ऐसी अवधि के लिए ऐसी शर्तों के लिए अधीन रहते हुए ऐसी भी निर्दिष्ट कर देता है जिसमें निलंबित करेगा, आनुषंगिक और परिणामात्मक उपबंध कर सकेगा और अनुच्छेद दो सौ उनतालीस से और दो सौ उनतालीस काका के अनुसार राष्ट्रीय राजधानी राज्य क्षेत्र में प्रशासन के लिए आवश्यक समीचीन प्रतीत होगा। तो मतलब कि एक तरीके से देखा जाए तो ये संवैधानिक तंत्र के आपका अगर विफल हो गया है, जैसे दिल्ली राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में यह संवैधानिक तंत्र विफल हो गया है, तो एक ऐसी स्थिति उत्पन्न हो गई है कि जो प्रशासन जिस तरीके से चलाया जा रहा है तो वो नहीं चलाया जा रहा है, मतलब कि जो प्रक्रिया कही गई थी उसमें नहीं चलाया जा रहा है, या फिर एक तरीके से जो आवश्यक नियम बनाए गए थे उनके अकॉर्डिंग अगर सिनेरियो नहीं चल रहा है, तो उस स्थिति में राष्ट्रपति को आदेश दिया जाता है कि वह उनके अवधि के लिए एक, एक तरीके से प्रशासन का ठीक तरीके से चलाने के लिए उनके विशेष उपबंधों के प्रवर्तन के लिए कुछ नियमों और शर्तों के अधीन रहते लिए कुछ कार्य करे, कुछ निलंबित भी कर सकता है किसी भी चीज़ को। और अनुच्छेद दो सौ उनतालीस और दो सौ उनतालीस का का के अंतर्गत वह राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र के लिए आवश्यक होगा। तो इस तरीके से ये राष्ट्रपति के द्वारा ये प्रमुख प्रावधान अध्यादेश जारी, जब संवैधानिक तंत्र विफल हो जाता है तो उसके संदर्भ में प्रावधान दिए गए। और अनुच्छेद दो सौ उनतालीस का जो खा है वो क्या कहता है, दो सौ उनतालीस का खा जो है वह एक तरीके से कहता है कि विधानमंडल के विश्रांतिकाल में अध्यादेश प्रख्यापित करने की प्रशासक की शक्ति है, यानी कि जो विधानमंडल के विश्रांति चल रहा होता है तो उस टाइम पे अध्यादेश जारी करने की जो प्रशासक जो राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किया गया है उसकी शक्ति के संदर्भ में है, जो राष्ट्रपति के द्वारा प्रशासक को नियुक्त किया जाता है। तो इसमें जो आपका ये प्रावधान जो जोड़ा गया था वह सत्ताईसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ इकहत्तर के द्वारा इसे जोड़ा गया था। अब आता है हमारा अनुच्छेद 240 के बारे में। अनुच्छेद 240 के संदर्भ में बात की जाए तो अनुच्छेद 240 जो कहता है वह कहता है कि कुछ राज्य क्षेत्रों के लिए राष्ट्रपति को विनिमय बनाने की शक्ति दी गई है और इसके अंतर्गत राष्ट्रपति उन क्षेत्रों की शांति, प्रगति, सुशासन के लिए विनिमय बना सकता है। तो मतलब कि कुछ जो क्षेत्र हैं उनके लिए राष्ट्रपति को शक्तियां दी गई हैं कि वह शांति और प्रगति एवं सुशासन के लिए उनमें कुछ नियम बना सकता है। तो ये संकुच संघ राज्य क्षेत्रों के लिए राष्ट्रपति को ये अधिकार दिए गए हैं। अब आता है हमारा दो सौ इकतालीस आर्टिकल के बारे में, जो कि संघ राज्य क्षेत्रों के संदर्भ में आता है। संघ राज्य क्षेत्रों के संदर्भ में अनुच्छेद 241 के अंतर्गत बात की जाए तो यह एक तरीके से जो आर्टिकल है वह उच्च न्यायालय का प्रावधान करता है। तो ये किसका प्रावधान करता है? यह एक तरीके से उच्च न्यायालय का प्रावधान करता है, जो कि इसके तहत संसद विधि द्वारा किसी संघ राज्य क्षेत्र के लिए उच्च न्यायालय का गठन कर सकती है। मतलब कि संसद जो होगी वह किसी भी संघ राज्य क्षेत्र के लिए एक उच्च न्यायालय का गठन कर सकती है। तो इसके अंतर्गत ये विभिन्न जो आपके आठ संघ राज्य क्षेत्र हैं उनके अंतर्गत अलग अलग कौन कौन से उच्च न्यायालय उनके बारे में जान लेते हैं और साथ ही साथ ये भी जान लेते हैं कि कहाँ का प्रशासन, वहाँ पर कौन सा किसका शासन रहता है। तो सबसे पहले तो आपका आता है अंडमान निकोबार द्वीप समूह। अंडमान निकोबार द्वीप समूह के अंतर्गत जो आता है तो वो आपका कोलकाता उच्च न्यायालय के अधीन आता है, जो कोलकाता उच्च न्यायालय के अधीन आता है। और यहाँ पर जो आपकी कार्यपालिका होती है वहाँ पर आपका उपराज्यपाल का शासन होता है। वहाँ जो वहाँ का जो प्रशासक होता है उसे उपराज्यपाल कहा जाता है। फिर आता है चंडीगढ़। चंडीगढ़ जो होता है वह पंजाब और हरियाणा उच्च न्यायालय के अधीन आती है और यहाँ जो मतलब प्रशासक होता है उसे प्रशासक ही कहा जाता है। फिर आता है दादरा और नागर हवेली एवं दमन एवं दीव में यह जो होते हैं वह बॉम्बे उच्च न्यायालय के अंतर्गत यानी कि मुंबई उच्च न्यायालय के अधीन आते हैं, जिसमें जो प्रशासक होते हैं तो वह प्रशासक के नाम से ही जाने जाते हैं। फिर आता है दिल्ली। दिल्ली में जो देखा जाए तो एक तरीके से यहाँ का अलग ही उच्च न्यायालय यानी कि दिल्ली उच्च न्यायालय है। यहाँ पर जो प्रशासन है यहाँ पर एक तरीके से देखा जाए तो उपराज्यपाल भी हैं, मुख्यमंत्री भी हैं और मंत्रिपरिषद भी है। तो यहाँ पर दिल्ली के आपके उपराज्यपाल, मंत्रिपरिषद और मुख्यमंत्री तीनों ही यहाँ पर हैं, जैसा कि आप देखते हैं। फिर आता है लक्षद्वीप। लक्षद्वीप जो है वह केरल उच्च न्यायालय के अधीन आता है। इसके बाद आता है पुदुचेरी, जो कि मद्रास उच्च न्यायालय के अंतर्गत आता है और यहाँ पर भी आपके उपराज्यपाल हैं, मुख्यमंत्री हैं और मंत्रिपरिषद हैं। तो आपकी जो पुदुचेरी है यहाँ पर उसी तरीके से है जिस तरीके से दिल्ली में है कि यहाँ पर आपके उपराज्यपाल भी है, मुख्यमंत्री भी है और मंत्रिपरिषद भी है। फिर आते हैं आपके इसके बाद जम्मू कश्मीर। जम्मू कश्मीर जो है वह जम्मू कश्मीर का अपना एक उच्च न्यायालय है, वो इसके अंतर्गत आता है। लद्दाख जो है वह वह है जम्मू कश्मीर उच्च न्यायालय के अंतर्गत आता है। और जो जम्मू कश्मीर में है तो यहाँ पर भी आपके एक उपराज्यपाल होंगे और यहाँ पर चीफ मिनिस्टर होंगे और यहाँ पर मंत्रिपरिषद होगी। तो आपके यहाँ पर प्रेजेंट पहले जब जम्मू कश्मीर का गठन नहीं हुआ था तब उस टाइम पे सिर्फ दो थे, कौन से थे? दिल्ली थे और पुदुचेरी थे। लेकिन प्रेजेंट में देखा जाए तो आपका दिल्ली भी है, पुदुचेरी भी है और जम्मू कश्मीर भी है, जिसमें दिल्ली में आपके उपराज्यपाल भी रहते हैं, मुख्यमंत्री और मंत्रिपरिषद रहते हैं। इसी तरीके से आपके पुदुचेरी में भी रहते हैं और जम्मू कश्मीर में भी रहते हैं। तो तीन यूनियन टेरिटरी ऐसी हैं जहाँ पर उपराज्यपाल, मुख्यमंत्री और मंत्रिपरिषद को मिलाकर यहाँ पर कार्यपालिका का निर्माण होता है। और भी जितने हैं वहाँ पर आपके सिर्फ यहाँ पर अंडमान निकोबार द्वीप समूह में आपके उपराज्यपाल रहते हैं और लद्दाख में उपराज्यपाल रहते हैं, लेकिन चंडीगढ़, दादरा एवं नागर हवेली और लक्षद्वीप में आपके प्रशासक के तौर पर ये काम करते हैं। मतलब कि यहाँ के जो शासन शासक होते हैं उसे प्रशासक कहा जाता है। तो इसके संदर्भ में ये प्रमुख इम्पोर्टेंट जानकारी है। अब आता है इसके अंतर्गत यहाँ पर ये उच्च न्यायालय के बारे में देख लिया, यहाँ की कार्यपालिका के बारे में भी देख लिया। अब इनमें एक डिफरेंसेस को भी देख लेते हैं कि राज्यों केंद्र शासित प्रदेशों में तुलना देख लेते हैं कि राज्यों में और केंद्र शासित प्रदेशों में किस तरीके से एक डिफरेंसेस होता है, इनके बारे में मतलब एक तुलनात्मक अध्ययन, मतलब कि ये कंपैरिजन करते हैं। जैसे कि केंद्र जो राज्यों में देखा जाए तो यह केंद्र से संघीय संबंध होता है, लेकिन राज्यों में केंद्र से एक एकांतरक केंद्र शासित प्रदेशों में एक एक एकात्मक संबंध होता है। हाँ। फिर आता है केंद्र के साथ शक्ति का बंटवारा होता है। यहाँ पर जो नियंत्रण होता है वह सीधे तौर पर प्रशासन एवं नियंत्रण में होता है। ये आपके 28 राज्यों 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं, जिसमें 28 राज्यों में इस तरीके की प्रक्रिया होती है और जो आपके आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं वहाँ पर इस तरीके की प्रक्रिया रहती है। यहाँ राज्य जो होते हैं वह स्वायत्त रहते हैं, लेकिन केंद्र शासित प्रदेश में कोई स्वायत्तता नहीं होती। राज्य में प्रशासनिक व्यवस्था में समरूपता होती है, लेकिन केंद्र शासित प्रदेशों में प्रशासनिक व्यवस्था में कोई भी समरूपता नहीं होती। राज्य में राज्यपाल कार्यपालिका के प्रमुख होते हैं, बट यहाँ पर जो केंद्र शासित प्रदेश होते हैं वहाँ पर कार्यपालिका प्रमुख के अलग अलग नाम से जाने जाते हैं, जिसमें प्रशासक, उपराज्यपाल या मुख्य आयुक्त होते हैं। फिर आता है राज्य में राज्यपाल राज्य का संवैधानिक प्रमुख होता है, बल्कि यहाँ केंद्र शासित प्रदेशों में देखा जाए तो प्रशासक जो होते हैं वह राष्ट्रपति के अभिकर्ता की तरह होते हैं। राज्य में जो देखा जाए राज्य के मामले में संसद को राज्य सूची के विषय में कुछ असामान्य परिस्थितियों को छोड़कर विधि बनाने का अधिकार नहीं है, मतलब कि इसमें राज्यों के संदर्भ में। लेकिन यहाँ पे देखा जाए तो इस जो केंद्र शासित प्रदेशों में कि संसद को केंद्र शासित प्रदेशों में तीन ही सूचियों में विधि बनाने का अधिकार दिया गया है। तो इसके तरीके से देखा जाए तो इन जो आपके अट्ठाईस राज्यों केंद्र शासित प्रदेश हैं, जिसमें ये आठ आते हैं ये अट्ठाईस हैं, तो यहाँ पर इस तरीके से शासन चलता है और यहाँ इस तरीके से शासन चलता है, जो कि एक तुलनात्मक के तौर पर एक अध्ययन किया गया। यहाँ पर ये आपका भाग आठ से रिलेटेड जो टॉपिक है वो फिनिश होता है। नेक्स्ट क्लास में आपके भाग नौ को कवर किया जाएगा। तब तक आप इस सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।